नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अक्षय तृतीया, बस एक चुटकी हल्दी से करें यह उपाय, माँ लक्ष्मी कर देगी माला माल। जी हाँ दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे अक्षय तृतीया के दिन हल्दी के कुछ अचूक उपायों के बारे में, जिन्हें आप करके अपने घर में सुख शांति और समृद्धि ला सकते हैं और माँ लक्ष्मी की असीम कृपा पा सकते हैं। पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, अक्षय तृतीया का पावन पर्व बैसाख महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को मनाया जाता है। अक्षय का मतलब है जिसका कभी क्षय ना हो, यानी जो कभी नष्ट ना हो। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन जो भी शुभ कार्य किए जाते हैं उनका अनेकों गुना फल मिलता है। भविष्य पुराण के अनुसार अक्षय तृतीया का विशेष महत्व है। सतयुग और त्रेता युग का प्रारंभ इसी तिथि से हुआ है। इस दिन बिना पंचांग देखे भी शुभ कार्य जैसे विवाह, गृह प्रवेश किया जा सकता है। ऐसी मान्यता है कि भगवान विष्णु ने परशुराम के रूप में अवतार अक्षय तृतीया के दिन ही लिया था, इसलिए इस दिन को परशुराम जयंती भी कहा जाता है। लोग अक्षय तृतीया के दिन सोना खरीदते हैं, ऐसी परंपरा सदियों से चली आ रही है। लेकिन क्या अक्षय तृतीया के दिन सोना खरीदना या कोई अन्य चीज़ खरीदना जरूरी है? जी नहीं। अक्षय तृतीया के दिन खरीदारी करने से भी ज़्यादा महत्व दान का होता है। अक्षय तृतीया के दिन यदि आप दान करेंगे तो निश्चित रूप से ही आपके जीवन में पॉजिटिविटी बढ़ेगी और परेशानियों से लड़ने की ताकत मिलेगी और सुख समृद्धि भी बढ़ेगी। अपने घर में सुख समृद्धि को बढ़ाने के लिए अक्षय तृतीया के दिन गरीबों को आटा, चावल, दाल, फल, सब्जी आदि दान करें और गर्मी से राहत के लिए गरीबों को जल पात्र, घड़ा, पानी वाले जग आदि दान करें। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं हल्दी के कुछ खास उपाय जिन्हें आप अक्षय तृतीया के दिन करेंगे। सबसे पहले उपाय में आपको अक्षय तृतीया के दिन एक पीला कपड़ा लेना है। बस ध्यान रखें कि कपड़ा चौकोर यानी स्क्वायर होना चाहिए। अब आपको सात हल्दी की गांठें, ग्यारह पीली कौड़ियाँ, ग्यारह गोमती चक्र और एक चांदी का सिक्का लेना है, जो भी आपके घर में रखा हो। अब ये सभी चीज़ें इस पीले कपड़े में रखें और बांधकर इसे पूजा स्थल पर रख दें। फिर विष्णु भगवान जी की विधिवत पूजा अर्चना करें। तत्पश्चात विष्णु जी के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का कम से कम एक सौ आठ बार जाप करें। इसके बाद यह पोटली धन स्थान या लॉकर में रख दें। इस उपाय को करके आपको नौकरी में प्रमोशन तथा बिजनेस में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की मिलेगी।
अगर किसी के विवाह में देरी हो रही हो, विवाह तय होने में कोई विघ्न आ रहा हो या बार बार बनी बनाई बात बिगड़ जाती हो तो यह उपाय अपनाएं। यह उपाय लड़के और लड़की दोनों के लिए ही है। इसके लिए आप नियमित रूप से अपने नहाने वाले पानी में सात चुटकी हल्दी डालें, फिर इसी पानी से रोज स्नान करें। स्नान करने के बाद अपने माथे और कंठ पर हल्दी का तिलक लगाएं। साथ ही आप प्रतिदिन सूर्य देव को एक लोटा जल में हल्दी डालकर उन्हें जल भी अर्पित करें। इस उपाय को करने से चाहे कितनी भी बाधा आ रही हो, आपके विवाह में वो जल्द ही दूर हो जाएगी। इस उपाय को करने से चाहे कितनी भी बाधा आ रही हो, आपके विवाह में वह जल्द ही दूर हो जाएगी। आपके जीवन में आने वाली हर समस्या टल जाएगी और आपका विवाह यकीन मानिए जल्द ही तय हो जाएगा। अब हम आपको नज़र दोष से बचने के उपाय बताएंगे। इसे आप अक्षय तृतीया के दिन करके साल भर सुरक्षित रहेंगे। आप एक काला कपड़ा लें, अब उसमें एक हल्दी की गांठ रखें या आप पिसी हुई हल्दी भी ले सकते हैं। फिर जिसे नज़र लगी हो उसके सिर से सात बार वार लें और फिर कपड़े सहित किसी नदी या सरोवर में प्रवाहित कर दें। कैसी भी बुरी नज़र हो इस उपाय से तुरंत हट जाएगी। घर में बार बार मुसीबत आ रही हो, घर में नकारात्मकता हो या घर में क्लेश या लड़ाई झगड़े होते हों या कोई भी काम बन नहीं रहा हो या धन संबंधी परेशानियां आ रही हों, कैसी भी समस्या हो तो आपको हल्दी और चावल लेना है। इसमें आपको चावल को एक घंटे के लिए भिगोना है। इसके बाद इसे मिक्सी में पीसकर गाढ़ा पेस्ट बना लें। अब इस पेस्ट में हल्दी मिलाएं। अब इस घोल से अपने घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं और चौखट के ठीक ऊपर ओम लिखें। इस उपाय को करने से आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव होगा और जीवन की सभी बाधाएं दूर हो जाएंगी और आपका घर धन धान्य से परिपूर्ण हो जाएगा। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।